तो आज हम बताने वाले हैं Birth Certificate, जन्म प्रमाण पत्र में डिफरेंस पता करना है कि कौन सा ओरिजिनल है और कौन सा डुप्लीकेट है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारे पास कुछ जन्म सर्टिफिकेट है जो हॉस्पिटल से निर्गत किया गया है। इसमें देख सकते हैं बिल्कुल ओरिजिनल है ये, हाथ से इसमें सिग्नेचर और मोहर सारा चीज़ डेट वेरीफाई किए हुए हैं हॉस्पिटल से। जो अधिकारी होते हैं उन्होंने खुद अपने हाथ से सिग्नेचर किया हुआ है इसमें और स्टाम्प मोहर भी लगाया हुआ है और डेट भी दिया गया है। हम ब्लर इसलिए कर दिए हैं क्योंकि ये किसी का सिक्योरिटी है, इसलिए किसी का सिक्योरिटी हम पब्लिक नहीं कर सकते हैं, इसकी वजह से हम लोग यहाँ पे इसको ब्लर कर दिए हैं। तो चलिए डिफरेंस पता करेंगे, क्योंकि आजकल मार्केट में ऐसा ऐसा पोर्टल लॉन्च हो चुका है जिसमें आप लोग स्कैन करते हैं तो लिंक उनका यूआरएल जो होता है वेबसाइट बिल्कुल ओरिजिनल की तरह ही दिखता है, जी ओ वी डॉट इन दिखता है। तो कैसे डिफरेंस करना, चलिए आप चलिए आप लोगों को हम तीन मेथड बताने वाले हैं, तो वीडियो पे शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए चलते हैं फर्स्ट नियम की ओर। पहला मेथड जिसमें आप लोग देखते ही पहचान जाइएगा कि ये सर्टिफिकेट ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट है। तो कैसे, तो चलिए बताते हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ इसमें ध्यान दीजिएगा कि ये 40% वर्क करेगा, इसमें 100% हम ये नहीं कर सकते हैं कि ये ओरिजिनल ही है, ठीक है। लेकिन एक ऐसा चीज़ हम बताएंगे जिसमें ये 100% वर्क करेगा और इसमें आप लोग बहुत ही आसानी से डिफरेंस कर सकते हैं सर्टिफिकेट, Birth Certificate की कौन सा ओरिजिनल है और कौन सा डुप्लीकेट। तो इस, तो इसमें हम 3 से 4 तरीका मेथड रूल बताने वाले हैं जिसमें आप लोग डिफरेंस बहुत ही अच्छी तरह से कर सकते हैं अंतर, और कौन सा ओरिजिनल है और कौन सा डुप्लीकेट। तो चलिए चलते हैं पहला मेथड की ओर। यहाँ पे देख सकते हैं सर्टिफिकेट में रिमार्क एक लिखा हुआ है, यहाँ पे टिप्पणी रिमार्क, यहाँ पे देखिए ओके लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग ओके लिखा हुआ है। जिस सर्टिफिकेट में ये ओके लिखा हुआ रहेगा वो आपका ओरिजिनल होगा। ऐसा नहीं है कि जिसमें ओके नहीं लिखा हुआ रहेगा तो वो ओरिजिनल नहीं है। ओरिजिनल वो भी सर्टिफिकेट ओरिजिनल ही होंगे। लेकिन ये आपका हम पहले ही बोल दिए कि ये 40% वर्क करेगा, इसमें ये 100% हम नहीं बता सकते कि वो ओरिजिनल ही होगा। लेकिन एक चीज़ तो है, कुछ तो हिंट्स मिल जाता है, देखते ही आप लोगों को पता चल जाता है कि ये ओरिजिनल है, क्योंकि प्रिंट पोर्टल जो मार्केट में है जो कि एक मिनट के अंदर विद इन सेकंड के अंदर आपका सर्टिफिकेट जनरेट कर देता है, उसमें ये चीज़ लिखा हुआ नहीं रहता और वो ये चीज़ लिखने का ऑप्शन भी उसमें नहीं होता ओके लिखने का, ठीक है, रिमार्क की जगह। तो बहुत सा गवर्नमेंट या फिर ब्लॉक लेवल या सचिव या फिर हॉस्पिटल में ओके नहीं लिखता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं है, वो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट है, लेकिन अधिकतर जगह में ओके रिमार्क की जगह लिखा जाता है। तो ये चीज़ डिफरेंस करने का एक पहला मेथड है। चलिए चलते हैं सेकंड मेथड की ओर, जिसमें फुल्ली वर्क करेगा।
सेकंड मेथड है, यहाँ पे देख सकते हैं पंजीकरण संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर। जिनके पास आईडी होता है वो रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के चेक कर सकते हैं कि वैलिड है या अनवैलिड है। तो ये चीज़ तो सभी सबों के पास नहीं होता है, तो ये चीज़ तो चलो छोड़ देते हैं। जनरली जिनके पास सारा चीज़ होता है कैसे चेक करेगा, चलिए वो चीज़ वो तरीका बताते हैं। चलते हैं थर्ड मेथड की ओर। एक मोहर और सिग्नेचर, इसमें भी हम लोग डिफरेंस अब नहीं कर सकते क्योंकि आजकल डिजिटल सारा चीज़ कर दिया, स्टाम्प भी आपका डिजिटल और सिग्नेचर भी डिजिटल। तो चलिए चलते हैं एक ऐसा तरीका मेथड की ओर जिसमें हम फुल्ली हंड्रेड परसेंट उसमें डिफरेंस अंतर कर सकते हैं। तो कैसे, चलिए वीडियो तो वीडियो पे बने रहिएगा क्योंकि वीडियो लंबा हो सकता है थोड़ा, लेकिन इसी तरह यूजफुल वीडियो हमारे चैनल पे मिलती रहती है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंकि जैसे ही न्यू वीडियो अपलोड करेंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो कोई भी ब्राउज़र आप लोग ओपन कर लीजिएगा यहाँ पे और यहाँ पे सर्च कीजिएगा सी आर एस सी। तो जैसे ही यहाँ पे सी आर एस सर्च कीजिएगा तो फर्स्ट वाला लिंक ओपन हो जाता है। यहाँ पे यहाँ पे देखिएगा बर्थ रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए इनका डैशबोर्ड ओपन हो जाता है, लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा आप लोग यहाँ पे इनका यू आर एल पे, यहाँ पे जो लिखा हुआ, चलिए हम यहाँ पे दिखाते हैं हम लोग को हाईलाइट करके। यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में सी आर एस। तो चलिए यहाँ पे कैसे डिफरेंस पता करना है आप लोगों को यहाँ पे हम बता देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनका यू आर एल पे जहाँ पे लिखा हुआ है C R S S O R G I dot G O V dot in. यहाँ तक तो सभी में रहता है आजकल, क्योंकि पहले तो कुछ भी कुछ से कुछ लिख के यू आर एल बना देता था प्रिंट पोर्टल में, लेकिन आजकल यहाँ तक रहता है जी ओ वी डॉट इन तक, जिसमें आप लोगों को काफ़ी परेशानी होती है डिफरेंस करने में ओरिजिनल और डुप्लीकेट में। तो चलिए आप लोगों को हम बताएंगे ऐसा ट्रिक जिसमें आप लोग हंड्रेड परसेंट डिफरेंस कर सकते हैं। तो कैसे, चलिए यहाँ पे देख सकते हैं ये ओरिजिनल लिंक हो गया, गवर्नमेंट का साइट है ये, Birth Certificate और एंड डेथ सर्टिफिकेट का ये ओरिजिनल साइट है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका यूआरएल में किस तरह का लिखा हुआ है। तो आप लोग तो जानते ही होंगे कोई भी डोमेन या यूआरएल सेम का नहीं होता है, जो भी यूआरएल बनता है बस एक ही बनता है। जिस तरह आप लोग जीमेल आईडी बनाते हैं एक ही नाम से, अगर वो नाम किसी और का भी रहता है उस नाम से क्रिएट हो चुका है जीमेल आईडी तो फिर आपको वो नहीं होगा। उसी तरह ये भी चीज़ है, ठीक है। तो कैसे डिफरेंस करना देख सकते हैं इसका लिंक, ये लिंक हूबहू सेम टू सेम अगर यहाँ तक आ जाता है हूबहू इसी तरह लिंक आप लोगों को वहाँ पे दिखता है। जब इसका क्यू आर कोड स्कैन करते हैं तो समझ जाइए कि वो ओरिजिनल है। ज़्यादा दूर तक आप लोगों को नहीं देखना, यहाँ तक देखना है, G O V dot in oblique web तक देखना है, ठीक है। Dot G O V dot in, इसके बाद फिर डॉट अगर होगा तो वो डुप्लीकेट होगा, अगर इन के बाद ओब्लिक वेब लिखा हुआ रहेगा तो वो ओरिजिनल होगा, ठीक है। तो चलिए आप लोगों को एक दिखा देते हैं ओरिजिनल का स्कैन करके क्यू आर कोड और एक डुप्लीकेट का। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं।
यहाँ पे देखिए ओरिजिनल का पहले हम स्कैन क्यूआर कोड स्कैन कर लेते हैं। देखिए जैसे ही ओरिजिनल का क्यूआर कोड स्कैन किए तो हम आप लोगों को बताए थे यहाँ पे जी ओ वी डॉट इन के बाद ओब्लिक और वे वेब लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। इन के बाद जी ओ वी डॉट इन के बाद फिर से डॉट नहीं होना चाहिए, ओब्लिक वेब होना चाहिए। ये चीज़ आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। वो चीज़ चलिए आप, आप लोगों को हम डुप्लीकेट वाला दिखाते हैं। अब
तो हम बहुत चीज़ों का आईडी भी सेल करते हैं, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहाँ जाके कांटेक्ट कर सकते हैं और अच्छी अच्छी चीज़ों का आईडी मिलता है, जैसे voter card, PAN card, Aadhaar card से रिलेटेड कुछ भी इशू हो आप हमें कांटेक्ट ज़रूर करें।
हम डुप्लीकेट Birth Certificate ओपन किए हैं, देख सकते हैं यहाँ पे रिमार्क की जगह ओके नहीं लिखा हुआ है। और चलिए इसका हम क्यूआर कोड स्कैन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं C R S S dot G O V dot in dot web लिखा हुआ है, जो कि उसमें आप लोगों को डॉट नहीं लिखा हुआ रहता ओरिजिनल में, इसमें डॉट लिखा हुआ है, मैंने डॉट का सिंबल है और उसमें ओब्लिक का सिंबल था। तो यही वेरीफाई करने का एक सिंपल आसान तरीका है कि आप लोग यहाँ से डिफरेंस कर सकते हैं ओरिजिनल Birth Certificate में और डुप्लीकेट Birth Certificate में। तो ये स्कैन कहाँ से करना है, तो आप लोगों को गूगल लेंस प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से गूगल लेंस जिनका नहीं है डाउनलोड वो आप लोग यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा डाउनलोड है, यहाँ पे ओपन कर लीजिएगा और किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके चेक कर सकते हैं, उनका वेबसाइट या क्या वो वस्तु है वो सारा चीज़ बता देगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं ये मोबाइल है, तो जैसे ही इनको स्कैन करेंगे तो ये मोबाइल का मॉडल वगैरह सारा चीज़ बता देगा ये क्या चीज़ है।
देख सकते हैं, इनको पता चल गया कि वो मोबाइल है। तो ये गूगल लेंस बहुत ही अच्छा है, आप लोग जाकर डाउनलोड कर सकते हैं इनको और यहाँ से क्यूआर कोड स्कैन करके बहुत अच्छी तरह से डिफरेंस पता कर सकते हैं।